अगर आपने पहले कभी भी लोन नहीं लिया, इस वजह से आपका CIBIL score कम है, तो ये एप्लीकेशन आपकी ज़रूर हेल्प करेगा, क्योंकि ये application without credit history instant loan provide करता है। इसका मतलब ये नहीं है कि आपने पुराना लोन का ईएमआई समय पे पे नहीं किया, इस वजह से आपका सिविल डाउन है और आप लोन अप्लाई कर रहे हैं, तो उस केस में आपका जो है लोन इस एप्लीकेशन से रिजेक्ट हो सकता है। एप्लीकेशन आपको प्रोवाइड करता है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ तक का लोन, जिसे आप इंस्टेंट इस्तेमाल कर सकते हैं किसी भी यूपीआई एप्लीकेशन के जरिए, जैसे कि गूगल पे, पेटीएम या फिर फ़ोनपे या फिर और कोई यूपीआई एप्लीकेशन। यहाँ पे आपको कैश लोन नहीं मिलता है, लेकिन जब भी आपको अचानक से कहीं पेमेंट करना हो, पैसों की ज़रूरत हो, तो आप इस एप्लीकेशन को ट्राई कर सकते हैं। एप्लीकेशन आपको विदाउट इंटरेस्ट लोन प्रोवाइड करता है। आपको अभी तक लोन नहीं मिला कहीं से भी, तो आपको बहुत ही बेस्ट सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। सिंपली आपको गूगल पे जाना है और यहाँ पे सर्च करना है ऐप्स गुरुजी, एक साथ लिखिए, एक साथ लिखिए, सर्च करिए। सर्च करने के साथ आपको ये वेबसाइट दिखाई देगा। सिंपली आपको इस पर करना है टैप। टैप करने के बाद आप इस वेबसाइट के ऊपर आ जाएंगे और यहाँ पे आप देखेंगे कि ढेरों ऐसे एप्लीकेशंस हैं जिनके बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको दी गई है, कैसे अप्लाई करना है, कैसे आप लोन ले सकते हैं। और मैक्सिमम loan application में सिर्फ आपको आधार कार्ड और पैन कार्ड का इस्तेमाल करना होगा। पाँच सौ रुपये से लेकर पाँच लाख रुपए तक का लोन आप घर बैठे अपने फ़ोन की मदद से किसी भी इमरजेंसी में बहुत ही आसानी से ले सकते हैं। जैसा कि स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, बिना किसी डॉक्यूमेंट्स के, बिना किसी एप्लीकेशन फ़ी, ओनली फाइव मिनट्स के अंदर में ये एप्लीकेशन आपको इंस्टेंट लोन प्रोवाइड करता है। लेकिन उसके लिए आपके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी इंपॉर्टेंट है, जो कि इस वीडियो में हम कंप्लीट डिटेल में जो है जानेंगे। बेनिफिट्स की अगर बात करूँ तो यहाँ पे जैसा कि मैंने आपको बताया, कोई इंटरेस्ट नहीं देना होगा, ना ही कोई प्रोसेसिंग फ़ी देना होगा, कोई भी प्री पेमेंट पेनल्टी भी देने की ज़रूरत नहीं है और ना ही कोई गारंटी, सिक्योरिटी या फिर इनकम प्रूफ देने की ज़रूरत है। यहाँ तक कि आपको इंटरेस्ट नहीं लगता है, प्रोसेसिंग फ़ी भी नहीं देना होता है, ना ही कोई ज्वाइनिंग फ़ी और ना ही कोई सालाना आपको फ़ी देना होगा। लेकिन इस एप्लीकेशन को इस्तेमाल करने के लिए आपको चार्ज ज़रूर देने होते हैं, जो कि आगे मैं डिटेल में आपको बताने वाला हूँ। सो, अगर आपको कहीं पे भी पेमेंट करना हो किसी भी परचेजिंग के लिए, तो आप इस एप्लीकेशन को अपने लोकल शॉप्स के अंदर या फिर ऑनलाइन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। अगर आप इस एप्लीकेशन से सपोज फाइव थाउजेंड रुपीज़ का लोन जो है लेते हैं, तो यहाँ पे आपको फोर मंथ का टेन्योर भी मिल सकता है। लेकिन उस टेन्योर के अकॉर्डिंग आपको मंथली जो फ़ी है वो लगभग एक सौ पचास रुपये प्लस जीएसटी पे करने होंगे। टोटल एक सौ सतहत्तर रुपये आपको पेमेंट करना होगा। इस तरीके से आप वन थाउजेंड ई कॉस्ट और one hundred and seventy seven rupees maximum ग्यारह सौ सतहत्तर रुपये पर मंथ ई में पे करेंगे। कैलकुलेट अगर आप करेंगे तो ओवरऑल फिफ्टी एट हंड्रेड रुपीज़ का जो है आप पेमेंट कर रहे हैं टोटल, और एट हंड्रेड रुपीज़ आपको एक्स्ट्रा फोर मंथ के अंदर फाइव थाउजेंड रुपीज़ के लोन के ऊपर देना पड़ेगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया स्क्रीन के ऊपर जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आपकी एज जो है कम से कम 21 ईयर होनी चाहिए, आप एक इंडियन सिटीजन होने चाहिए और मस्ट भी आप कोई भी एप्लीकेशन इस्तेमाल करते हो जो कि यूपीआई एप्लीकेशन है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं भीम, गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम या फिर कोई और अदर यूपीआई एप्लीकेशन। यहाँ पे पैन कार्ड, आधार कार्ड के ऊपर आप घर बैठे फ़ोन से जो है अपने लोन ले सकते हैं कभी भी अगर आपको अर्जेंटली कहीं पे पेमेंट करना हो। एप्लीकेशन को इस्तेमाल करने के लिए सिंपली प्ले स्टोर के ऊपर जाइए और सर्च करिए Aspire Pay Later. ये एप्लीकेशन आपको प्रोवाइड करती है घर बैठे फ़ोन से जो है पे लेटर ऑप्शन, जो कि ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ तक का जो है आपको मिलता है। एप्लीकेशन से इंस्टेंट लोन ले सकते हैं आधार कार्ड, पैन कार्ड के ऊपर सिर्फ। लेकिन अगर आप एप्लीकेशन में ट्राई कर रहे हैं तो आपको अपनी सिटी ज़रूर चेक करनी चाहिए। इंडिया के अंदर ये एप्लीकेशन फ़िलहाल अभी गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तमिलनाडु, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश में लोन अभी सर्व कर रहा है। हो सकता है आने वाले समय में पूरे ऑल ओवर इंडिया में लोन प्रोवाइड करे। नई एप्लीकेशन है, इंस्टेंट फ़ोन से जो है आप लोन ट्राई कर सकते हैं। किसी तरीके का आपको एक्स्ट्रा कॉस्ट यहाँ पे नहीं देना है, ना ही कोई एडवांस पेमेंट और ना ही किसी और तरीके का एक्स्ट्रा कॉस्ट। उम्मीद करता हूँ जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो से जुड़ी कोई भी क्वेरी आपके मन में हो आप नीचे कमेंट करिए, मैं आपके उन क्वेरीज को जरूर सॉल्व करूँगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूँ दोस्तों फिर आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए।